आज मैं लेकर आई हूँ एक और नई रेसिपी और ये है Masoor pulao. खास बात ये है कि ये बहुत ही क्विक रेसिपी है और जब भी कभी टाइम नहीं है अलग अलग दाल चावल बनाने का या मूड नहीं है खाने का, बनाने का मन नहीं है, तो आप बना सकते हैं ये One pot recipe जो कि बहुत जल्दी बन जाती है, दाल चावल एक साथ Masoor pulao. तो जब कभी दाल चावल खाने का मन हो लेकिन बनाने का मन ना हो, तब आप बनाइए ये one pot recipe masoor dal chawal.
Hi everyone, मैं Shikha Bhardwaj अपने चैनल में आप सभी का welcome करती हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो नीचे दिए गए लाल बटन को क्लिक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और साथ में लाइक का बटन दबाना मत भूलिए।
अब ये मैंने एक कप साबुत मसूर की दाल ली है, जिसे हम मलका मसूर भी कहते हैं। तो इस दाल को हम अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे और कम से कम तीन घंटे के लिए पानी में सोक करेंगे। देखिए, मैंने साबुत मसूर की दाल को अच्छी तरह से वॉश करके और पानी में सोक किया था कम से कम तीन घंटे के लिए। और अब देखिए, दाल हमारी फूल चुकी है, अच्छी तरह भीग चुकी है। हमने दाल को पहले भिगो दिया था क्योंकि दाल को गलने में टाइम लगता है और चावल तो हमारे बहुत जल्दी गल जाएंगे। तो दाल को तो हमने दो तीन घंटे पहले सोक कर दिया था। अब हमने यहाँ पे चावल लिए हैं, तो चावल हम उसी कप से मेजर करेंगे जिस कप से हमने दाल को मेजर किया था। तो मैंने यहाँ पर दो कप बासमती राइस ले लिए हैं। देखिए, उसी कप से मेजर कर रही हूँ मैं जिस कप से हमने दाल मेजर की थी। तो बस दो कप राइस हैं, इनको हम अच्छी तरह से वॉश करके और पानी में सोक कर देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए। तो चावल को मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया। अब मैं इसको पानी में सोक कर दूंगी कम से कम आधे घंटे के लिए। तो दाल को हमने सोक किया तीन घंटे के लिए और चावल को आधे घंटे के लिए। दाल चावल तो हमने सोक कर दिए हैं। अब मैं देख लेती हूँ कुछ मसाले। देखिए, ये मैंने ली है वन टीस्पून अदरक को मैंने कद्दूकस कर लिया है और ये एक हरी मिर्च को मैंने बारीक बारीक कट किया है। और यहाँ पर हैं ये दो लौंग, कुछ काली मिर्च हैं, एक दालचीनी का टुकड़ा है, ज़ीरा है वन टीस्पून और ये कुछ तेज़ पत्ते। मैंने यहाँ तीन बड़े लाल टमाटर ले लिए हैं। आप चाहें तो इनको बारीक बारीक कट कर सकते हैं, चॉपर में चला सकते हैं। मैं इनको कद्दूकस करूँगी। तो मैं अपने टमाटरों को इस तरह से कद्दूकस कर रही हूँ। आप चाहें तो बारीक बारीक कट भी कर सकते हैं या इलेक्ट्रिक चॉपर में चला सकते हैं। इनको बारीक मत पीसिएगा बस। तो देखिए, इस तरह से कद्दूकस कर लेते हैं और बहुत ही अच्छा सा पल्प निकल आएगा इस तरह से। ये देखिए, तो ये मैंने अपने तीनों टमाटरों को कद्दूकस कर लिया है। तो हम अपना दाल पुलाव यानी कि दाल चावल बनाएंगे प्रेशर कुकर में। मैं इसमें डाल रही हूँ वन टेबलस्पून ऑयल और ये है एक टेबलस्पून देसी घी। तो हमने एक टेबलस्पून ऑयल यूज़ किया है, एक टेबलस्पून देसी घी यूज़ किया है। जब इस तरह दोनों चीज़ यूज़ करके बनाते हैं तो पुलाव बहुत टेस्टी बनेगा। घी गर्म हो गया है, फ्लेम को लो कर देंगे। इसमें डालेंगे एक कुछ काली मिर्च है, दो लौंग है और एक दालचीनी का टुकड़ा है, ज़ीरा है और ये तेज़पत्ता डाल देते हैं। सबको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो इन खड़े मसालों की खुशबू इस पुलाव में बहुत ही अच्छी आती है। आपके पास जो भी खड़े मसाले हों आप यूज़ कर लीजिए। हल्का सा फ्राई कीजिए और फिर डालेंगे बाकी चीज़ें।
तो मसाले हमारे भुन रहे हैं, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और अगर आप प्याज ऐड करना चाहते हैं तो आप दो लंबी कटी हुई प्याज इस समय ऐड कर सकते हैं। उन्हें फ्राई कर लीजिए और फिर बाकी चीज़ें ऐड करिए। तो बस मसाले भुन गए। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी अपनी एक टीस्पून कद्दूकस की हुई अदरक और एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, ये ऐड कर दूंगी। आप चाहें तो यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं और प्याज डालना चाहते हैं तो वो भी इस समय ऐड कर लीजिए और फ्राई कर लीजिए। तो बस मैं अदरक हरी मिर्च को फ्राई कर लूँगी। तो ये हमने अपने अदरक हरी मिर्च को हल्का सा फ्राई किया। अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ अपने तीन टमाटर जिनको मैंने कद्दूकस किया था। देखिए उनका पल्प है ये, तीन बड़े टमाटर थे ये, इनका पल्प मैंने इसमें ऐड किया और फटाफट इनको फ्राई करेंगे ताकि बहुत ही जल्दी से हमारे दाल चावल बनके तैयार हो जाएं। तो समर्स के लिए ये बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है जो कि झटपट बन जाती है और बहुत टेस्टी लगती है। तो बस इन टमाटरों को हम बहुत ही अच्छी तरह से भून लेंगे और फिर इसमें ऐड करेंगे बाकी मसाले। डालेंगे half teaspoon red chilli powder, ये ध्यान रखते हुए कि हमने इसमें हरी मिर्च भी ऐड की है। ये वन टीस्पून धनिया पाउडर, थ्री फोर टीस्पून डाल रही हूँ गरम मसाला पाउडर, तीन चौथाई चम्मच डालेंगे गरम मसाला पाउडर। हमने इसमें साबुत गरम मसाला भी ऐड किया है वैसे। बहुत थोड़ी सी वन फोर टीस्पून से भी कम हल्दी डालेंगे क्योंकि हम चाहते हैं हमारे पुलाव का कलर वैसे ही आए जैसे कि हम मसूर की दाल चावल मिक्स करते हैं जैसा कलर होता है वही कलर आए। अगर हम हल्दी ज़्यादा ऐड कर देंगे तो हमारे दाल चावल का कलर बहुत ही येलो हो जाएगा। तो देखिए हल्की सी हल्दी डालिए। तो अब इसमें हम नमक ऐड करेंगे। तो मैं इसमें दो छोटी चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ अभी, और बाद में टेस्ट करके हम नमक को एडजस्ट करेंगे इसमें। तो देखिए दो चम्मच नमक इसमें ऐड कर दिया मैंने। तो सब मसाले ऐड कर दिए। अब इसे हम बहुत ही अच्छी तरह से भून लेंगे और इसको इतना भूनना है कि जो घी है वो अलग हो जाए मसाले से। देखिए अच्छी तरह से भून लेते हैं इसको। तो लीजिए हमने अपने मसाले को बहुत ही अच्छी तरह से भून लिया है। आप देख सकते हैं इससे घी अलग होना स्टार्ट हो गया है। इस गर्मियों के दोपहर में जब किचन में आपको बहुत देर खड़ा भी ना होना पड़े और कुछ अच्छा जल्दी से बन जाए तो उसके लिए बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है। यहाँ मैंने दाल को छलनी में निकाल लिया है। देखिए मैंने सारा पानी छान दिया है इसका और देखिए दाल अच्छी तरह फूल चुकी है। मैंने इसको तीन घंटे के लिए पानी में सोक किया था। तो देखिए अच्छी तरह फूली हुई दाल है और अब इसको हम ऐड करेंगे अपने मसाले में। देखिए बिल्कुल छान के ऐड किया मैंने दाल को। और अब इस दाल को हम बहुत अच्छी तरह से भूनेंगे मसाले के साथ ताकि दाल के अंदर हमारा मसाला अच्छी तरह से रच बस जाए। तो बस लगातार चलाते हुए भून लीजिए। दाल को मैंने एक दो मिनट के लिए मसाले के साथ अच्छी तरह से भून लिया है। देखिए दाल हमारी कितनी बढ़िया सी लग रही है एकदम। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। तो मैंने एक कप दाल ली थी, उसी कप से मैं मेजर करूँगी पानी। तो एक कप दाल में मैं एक कप पानी डाल रही हूँ, बस एक कप पानी डालेंगे इसमें। और पानी को हल्का सा मिक्स करेंगे। और देखिए हल्का सा मिक्स कर दिया मैंने। अब मैं इसको ढक के कवर करके कुछ देर कुक करूँगी। तो अब लिड नहीं लगाएंगे हम, बस इसी प्लेट से मैं कवर कर देती हूँ इसको और हाई फ्लेम पर दाल को कुक करेंगे।
बस एक कप दाल थी, हमने इसमें एक कप पानी ऐड किया, मिक्स किया और इसको हम ढक देंगे। बस प्लेट से ढक रही हूँ देखिए इस समय में, और मैं इसको पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर कुक करूँगी। तो पाँच मिनट हाई फ्लेम पर रखते हैं और फिर चेक करेंगे इसको हम। तो बस एक कप पानी डाल के हमने दाल को हाई फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए कुक किया है और अब हम इसे हम खोल के चेक कर लेते हैं। तो अब देखिए दाल का जो पानी है बिल्कुल सूख चुका है क्योंकि हमने इसे हाई फ्लेम पर कुक किया था और दा, दाल हल्का सा गलना स्टार्ट हो गई है। तो ऐसा हमने इसलिए किया है क्योंकि दाल ये दाल जो होती है मसूर की, इसे गलने में काफ़ी टाइम लगता है और चावल तो हमारे फ़ौरन गल जाएंगे। तो हमने इसको बॉईल कर लिया पाँच मिनट के लिए एक कप पानी डाल के। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी अपने चावल जिनको हमने आधे घंटे पानी में सोक किया हुआ है। बस फटाफट मैं इसमें अपने राइस ऐड कर देती हूँ और मैंने पानी अलग कर दिया है राइस का। देखिए चावल इसमें ऐड कर देंगे हम अपने, ये दो कप चावल हैं। तो बस हमने दाल में ही चावल ऐड कर दिए और अब इनको मैं हल्के हल्के हाथ से मिक्स करूँगी क्योंकि चावल हमारे भीगे हुए हैं। अगर हम इनको ज़ोर से मिक्स करेंगे तो चावल हमारे टूट सकते हैं। तो देखिए हल्के हल्के हाथ से इस तरह से मिक्स करिए उठाते हुए और बस फिर इसमें हम ऐड करेंगे पानी। देखिए पानी कितना ऐड करना है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमने इसी कप से एक कप दाल ली थी और दो कप चावल लिए थे। तो मैं ऐड करूँगी थ्री एंड हाफ कप पानी, यानी कि तीन कप और आधा कप और पानी ऐड करूँगी मैं इसमें। तो ये मैं ऐड कर रही हूँ एक कप पानी पहले, और ये हो गया दो कप पानी, और ये हो गया तीन कप। मैंने पहले ऐड किया था तीन कप पानी और अब मैं ऐड कर रही हूँ आधा कप। देखिए आधा कप पानी है, यानी कि साढ़े तीन कप पानी ऐड किया है मैंने इसमें। थ्री एंड हाफ कप पानी हमें इसमें ऐड करना है और बस हल्के हाथ से मिक्स करिए। देखिए पानी का मेजरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें। थ्री एंड हाफ कप पानी मैंने इसमें ऐड कर दिया, हल्के हाथ से मिक्स कर दिया। नमक चेक करने के लिए मैं थोड़ा सा पानी टेस्ट करूँगी इसका। थोड़ा सा पानी मैंने लिया और मैं टेस्ट करके देख लेती हूँ। देखिए पानी में नमक थोड़ा सा तेज़ होना चाहिए, हल्का सा तेज़ नमक होगा पानी में तो यानी कि बिल्कुल परफेक्ट है। मुझे नमक कम लगा, मैं थोड़ा सा नमक इसमें और ऐड कर रही हूँ। और ये बहुत ज़रूरी स्टेप है कि आप पुलाव के पानी को हल्का सा टेस्ट कर लीजिए। अगर आपको लगता है पानी में नमक थोड़ा सा तेज़ है, यानी कि हमारे पुलाव में जो नमक होगा बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। अब इसको मिक्स कर दीजिए। ऐसे ही आप ही नमक को एडजस्ट कर लीजिए, हल्का सा मिक्स कर लीजिए। और अब इसमें हम बॉईल आने का वेट करेंगे। जैसे इसमें बॉईल आ जाएगा हम इसकी लिड बंद कर देंगे। अब आप देख सकते हैं साइड में देखिए बॉईल आना स्टार्ट हो गया है इसमें। तो बस अब मैं कुकर की लिड बंद कर दूंगी और इसको रखेंगे हम मीडियम फ्लेम पे और एक विज़ल का वेट करेंगे। जैसे एक विज़ल आएगी इसमें हम गैस को ऑफ कर देंगे। तो बस एक सीटी का वेट करते हैं और फिर गैस ऑफ कर देंगे।
एक सीटी के बाद हमने गैस को ऑफ कर दिया था और अब कुकर का प्रेशर रिलीज हो गया है और अब इसे हम खोल के चेक कर लेते हैं। वाह, देखिए बहुत बढ़िया हमारा मसूर दाल का पुलाव। देखिए साइड से इस तरह से स्पून ले जाके इसको हल्के हाथ से इस तरह उठाएंगे हम, तो देखिए बहुत ही बढ़िया से एकदम खिले खिले हमारे दाल चावल एक ही बार में बन के तैयार हो गए हैं और बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं। देखिए बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। लीजिए गर्मा गर्म और खिले खिले हमारे दाल चावल बन के तैयार हैं, वो भी एक ही बार में। तो गर्मियों की दोपहर के लिए बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है। जैसे कभी आपको आलस आ रहा है बनाने में, बनाने का मन नहीं है, तो आप एक ही बार में दाल चावल बना के तैयार कर सकते हैं। आप देखिए कितने खिले खिले बने हैं, जैसे कि हमने दाल चावल को मिक्स किया हो, ऐसे ही लग रहे हैं ना। और बहुत ही टेस्टी बने हैं, बहुत ही खुशबूदार और वाकई बहुत ही टेस्टी बने हैं। तो एक बार तो इस रेसिपी को ट्राई करना बनता है। तो गर्मा गर्म दाल चावल के ऊपर आप एक चम्मच देसी घी डाल के खाइए, इसका स्वाद दुगना हो जाएगा, बहुत ही टेस्टी। तो इस बहुत ही इजी और बहुत ही टेस्टी खिले खिले दाल चावल की रेसिपी को एक बार तो ट्राई करना बनता है। और खाने से पहले इस दाल चावल के ऊपर एक चम्मच देसी घी ज़रूर डालिएगा। और साथ में मैंने सर्व किया है, देखिए बहुत ही रिफ्रेशिंग सा वेजिटेबल रायता। आप चाहें तो किसी और रायते के साथ भी सर्व कर सकते हैं इसे। आप अचार के साथ सर्व कीजिए, चटनी के साथ सर्व कीजिए या पापड़ के साथ सर्व कीजिए। हर तरह से ये दाल चावल आपको बहुत टेस्टी लगेंगे। गर्मी की दोपहर के लिए बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है। मैं फिर मिलूंगी ऐसी इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। आपने वीडियो पूरा देखा, थैंक यू।